दोस्तों वो सारे स्टूडेंट जो कि इंडियन airforce का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बड़ा खुशखबरी है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इस इंडियन airforce के new vacancy के फुल डिटेल्स के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो के अंत तक आप बने रहें, इससे रिलेटेड आपका जो भी डाउट होगा इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके सामने हमने इंटरफेस खोल रखा है कि airforce agniveer recruitment 2023 में से यह जो वैकेंसी है वो 2023 के लिए है। तो चलिए दोस्तों आगे इसके फुल डिटेल के बारे में हम बारी बारी से बात करते हैं। और दोस्तों चलिए अब आपको मैं दिखाता हूं कि आपका जो ये फॉर्म है इंडियन airforce agniveer का वो आपको 27 मार्च से भरना स्टार्ट हो जाएगा और 27 मार्च से लेके आपको यह फॉर्म 31 मार्च तक भरा जाएगा। मीन्स आपका स्टार्टिंग डेट 27 मार्च है और लास्ट डेट जो फॉर्म भरने का है वह 31 मार्च तक है। दोस्तों इस फॉर्म को जो भरने के लिए आपको फ़ी देना होगा वो आपको ढाई सौ रुपया देना होगा, चाहे आप जनरल से बिलोंग करते हो, चाहे आप ओबीसी से हो, चाहे आप ईबीसी से हो, चाहे आप एससी एसटी से बिलोंग्स करते हो, किसी भी कैटेगरी में आप हो तो आपको ढाई सौ रुपया चार्ज देना ही होगा। तो दोस्तों चलिए आगे हम इसके और कुछ बारे में बात करते हैं। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे आपको एग्ज़ाम के डेट भी दे दिया जा चुका है। जो आपका एग्ज़ाम है वो आपको 20 मई को कंडक्ट कराया जाएगा। दोस्तों आपको एग्ज़ाम कब कंडक्ट कराया जाएगा तो वो आपको एग्ज़ाम जो है वो 20 मई को कंडक्ट कराया जाएगा। अब दोस्तों चलिए हम आगे आपको एज लिमिट के बारे में बताते हैं। एज लिमिट से बहुत सारे दोस्तों का जो है वो डाउट रहता है। तो देखिए दोस्तों जो आपका एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से लेकर तेईस साल तक रखा गया है। मीन्स वो सारे स्टूडेंट जिसका डेट ऑफ बर्थ इन दोनों साढ़े सत्रह से लेकर तेईस साल के बीच में है वो आसानी से इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो दोस्तों आप वीडियो को अंत तक बने रहें, आगे हम और सारे आपको चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों देख लीजिए आपको यहाँ पे दिया गया है कि 26 तारीख बारहवां महीना 2002 से लेकर 26 तारीख छठवां महीना 2006 के बीच में यदि आपका डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में बिलोंग करता है तो आप आसानी से इस फॉर्म को भर पाएंगे। और यहाँ पे जो है आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। तो दोस्तों यदि आपका डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में नहीं है तो आप एज रिलैक्सेशन को देख सकते हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात जो है वो आपको नंबर ऑफ पोस्ट है, टोटल जो है वो आपको 3500 पदों पे वैकेंसी दिए गए हैं। कितने पदों पे? तो आपको 3500 पदों पे। तो अब चलिए हम लोग एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में जानते हैं कि आखिर इस फॉर्म को भरने के लिए हमें कितने एजुकेशन क्वालिफिकेशन की ज़रूरत होगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में चर्चा किया गया है। यदि आप कैंडिडेट आप देख सकते हैं candidate who have ten plus two intermediate with mathematics physics and English with minimum fifty percent marks. कितना नंबर मार्क्स होना चाहिए तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री एंड इंग्लिश में 50% मार्क्स होना चाहिए and 50% marks in English, और आपको 50% मार्क्स इंग्लिश में होना ज़रूरी है। मीन्स आपका पीसीएम, पीसीएम सब्जेक्ट को मिलाकर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ को मिलाकर टोटल 50% अंक होना चाहिए और आपको केवल इंग्लिश में 50 नंबर होना ज़रूरी है। तो दोस्तों आप इस बात को ध्यान रखेंगे, जब आप इंडियन airforce के फॉर्म भरने जाएंगे तो सबसे पहले आप अपना मार्कशीट को एक बार चेक कर लेंगे। यदि आपका एग्रीगेट 50% मार्क्स है और इंग्लिश सब्जेक्ट में भी 50% मार्क्स है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं, आप आसानी से इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो दोस्तों आपको चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। यदि आपका कोई भी डाउट हो इंडियन airforce agniveer भर्ती से रिलेटेड तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका डाउट ज़रूर क्लियर करूंगा।